Welcome to MotoReviews. आज हम डिस्कस करेंगे ऑल न्यू 2021 Husqvarna Svartpilen 125 की लॉन्चिंग डिटेल। Husqvarna ब्रांड को KTM ओन करता है, तो जितने भी आपको Husqvarna के बाइक्स देखने को मिलेंगे ये बाइक KTM के शोरूम्स में ही डिस्प्ले होंगे। Husqvarna 250 का लॉन्च काफ़ी टाइम पहले ही हो गया था इंडियन मार्केट में, बट जल्द इंडियन मार्केट में आपको ऑल न्यू 2021 Husqvarna Svartpilen 125 का भी लॉन्च देखने को मिलेगा। ये बाइक टोटली इंस्पायर्ड रहेगा अपने बिगर सिबलिंग से Husqvarna 250 Svartpilen से। इस बाइक में आपको क्या कुछ फीचर्स देखने को मिलते हैं, स्पेसिफिकेशन क्या कुछ देखने को मिलेंगे एंड इस बाइक का इंडियन मार्केट में लॉन्च कब होगा, सारी डिटेल एंड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए इस रिव्यू को जरूर आप एंड तक देखिए। Husqvarna Svartpilen 125 में आपको क्या कुछ स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेंगे। इस बाइक में आपको जो इंजन देखने को मिलेगा सेम इंजन जो यूज किया जाता है KTM Duke 125 में, इस बाइक में भी आपको सेम इंजन देखने को मिल जाएगा। अगर इस बाइक की हम स्पेसिफिकेशन की बात करेंगे, इंजन में इसमें आपको 124.7 सीसी का BS6 compliant engine मिलेगा। पावर इस बाइक की आपको 14.5 एचपी की पावर जनरेट करता है ये बाइक। टॉर्क इसमें आपको 12 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाएगा। नंबर ऑफ गियर्स इसमें आपको 6 स्पीड गियर मिलते हैं। फ्यूल टैंक इसमें आपको 9.5 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाएगा। डिस्क का साइज फ्रंट में इसमें आपको 300 mm सिंगल डिस्क रहेगा फ्रंट डिस्क का साइज। रेयर डिस्क का साइज आपको 230 mm सिंगल डिस्क मिल जाएगा। इस बाइक में आपको सिंगल चैनल एबीएस देखने को मिलेगा फ्रंट में। अगर इस बाइक के हम सस्पेंशन की बात करेंगे, फ्रंट में इसमें आपको 43 mm के अपसाइड डाउन फोक सस्पेंशन मिलते हैं। रेयर सस्पेंशन में मोनोशॉक मिल जाएगा। Husqvarna Svartpilen 125 में आपको क्या कुछ फीचर्स ऑफर किए जाएंगे। इस बाइक में आपको फुली एलईडी डीआरएल हेडलाइट देखने को मिल जाएगी एंड इसमें आपको डिजिटल मीटर कंसोल भी मिलेगा। एलईडी इंडिकेटर्स भी इस बाइक में आपको मिलते हैं एंड इसमें आपको सिंगल चैनल एबीएस देखने को मिल जाएगा फ्रंट में। इस बाइक में आपको engine cooling technology liquid cool मिलेगी। अगर इस बाइक के हम ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करेंगे, टॉप स्पीड इस बाइक की आपको 120 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से मिलती है। एवरेज इस बाइक की आपको सिटी में ये बाइक 45 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से एवरेज जनरेट कर देगा। हाईवे पे ये बाइक आपको 50 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से एवरेज जनरेट कर देगा। इस बाइक में आपको टोटली कैफे रेसर लुक्स देखने को मिलते हैं, इसमें आपको प्रीमियम कंपोनेंट्स देखने को मिल जाएंगे। इस बाइक में आपको कंफर्टेबल राइडिंग पोजीशन भी मिलेगा एंड इसमें आपको टोटली रिफाइंड इंजन देखने को मिल जाएगा Husqvarna की तरफ से। इस बाइक में आपको काफ़ी अच्छे फीचर्स भी मिलेंगे। अगर इस बाइक के हम प्राइस की बात करेंगे, इसका प्राइस आपको one lakh twenty five thousand ex showroom देखने को मिलेगा एंड इस बाइक का लॉन्च आपको 2021 जून में देखने को मिल जाएगा। तो फिलहाल जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास थी मैंने आपसे डिस्कस की। स्टिल आपके कोई डाउट्स या कभी भी कोई क्वेश्चन होता है आप मुझे इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मैसेज करें, मैं आपको जरूर रिप्लाई दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आज के रिव्यू को हम इधर ही वाइंड अप करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक करिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।